मुंबई शहर में विजया नाम की एक गरीब विध्वा अपनी बेटी राधा के साथ रहती थी विजया इडली का ठेला लगाती थी सुबह से शाम तक विजया इडली के ठेले पर मेहनत करती थी विजया की इडली दूर दूर से लोग खाने आते इसका भी कारण था विजया दस रुपे प्लेट पेचती थी इसलिए लोगों को उसकी इडली के दाम बहुत सस्ते लगते थे विजया बहन एक प्लेट इडली देना अभी बनाती हूँ भाई साब कुछ भी कहो विजया बहन तुम्हारी इडली बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और दाम भी तुमने बहुत सस्ते रखे हुए है अमीर हो या गरीब हर कोई तुम्हारी इडली खरीद कर खा सकता है भाई साब मैंने गरीबी में दिन गुजारे है मैं जानती हूँ भूग की कीमत मा वो दादाजी आ गए राधा बिटिया तो मुझे दूर से ही पहचान लेती है हाँ बाबुजी आपको इतना समय हो गया हमारे ठेले पर आते एक दिन भी ऐसा नहीं जाता जब आप मेरे ठेले से इडली खाकर न जाए विजया बेटी तुम्हारे हाथ की इडली खाने की आदत हो गई है इडली खाकर मेरा पेट इतना भर जाता है की आराम से पूरा दिन निकाल देता हूँ हाँ अच्छा बाबुजी आप कह रहे थे आपके किरायदार घर खाली करके जाने वाले हैं अभी कहा गए हैं कई बार उन्हें कह चुका हूँ घर खाली कर दो खाली कर दो पर वो करते ही नहीं है सारा दिन सोर मचाते रहते हैं उनके घर में कोई न कोई पाटी चलती रहती है बहुत परेशान हो गया हूँ मैं इन किरायदारों से विजया अभी बूढ़े व्यक्ति को इडली दे ही रही थी कि अचानक वहाँ ही कुल्डा आ जाता है देख विजया तूने मुझे इस हफते भी किराया नहीं दिया ये ठेला जिस जगा खड़ा है ये एरिया मेरा है दो महीने के तेरे पांच हजार रुपे बनते हैं एक हफते का समय देकर जा रहा हूँ मुझे पांच हजार रुपे देना नहीं तो ये ठेला और सारा समान उठाकर फेंक दूंगा दिलावर भाई ऐसा मत कहो मैं एक हफते में पांच हजार रुपे कहां से लाओंगी बड़ी मुश्किल से तो घर का गुजारा चला पाती हूँ विलावर नाम का गुंडा विजिया को धमकी दे कर चला जाता है अब ये गुंडा कौन था बेटी तो तुम से इस तरह से बात कर रहा था बाबुची ये इस एरिया का गुंडा है ये सभी दुकानदारों से महीने के पैसे लेता है और कोई ना दे तो जबरदस्ती करके उससे पैसे छीन कर ले जाता है और अगर कोई पुलिस को खबर करनी चाहे तो उसकी सारी दुकान और सामान तोड़ देता है इसलिए यहाँ पर इस दिलावर के खिलाफ कोई भी शिकायत करने की हिम्मत नहीं जुटा पाता बेटी मैं कुछ साहता कर सकूँ तो नहीं नहीं बाबुची आपने इतना कह दिया यही काफी है बेचारी विजिया परिशान हो जाती है वो उस बुड़े व्यक्ती को परिशान नहीं करना चाती थी इसलिए वो बुड़े व्यक्ती की मदद लेने से इंकार कर देती है दो दिन बीच जाते हैं विजिया परिशान हो रही थी मा क्या हुआ तुम ठीक तो हो राधा कुछ दिनों बाद दिलावर पैसे लेने आ जाएगा मैं कहां से दूगी मेरे पास सर्फ नौसो रुपे ही जुड़े है अब क्या होगा मा आप कहां से पैसे लाओगी देखती हूँ वो बाबु जी उस दिन कह रहे थे मैं सोच रही हूँ अगर मैं बाबु जी से उधार पैसे लेकर दिलावर को दे देती हूँ तो मैं बाबु जी के पैसे थोड़े-थोड़े करके चुका दूगी कम से कम दिलावर जैसे गुंड़ से पीछा तो छूट जाएगा हा मा बाबु जी तो बहुत अच्छे हैं वो हमारी मदद जरूर करेंगे विज्या ठेला लेकर बाजार पहुँचती है पूरा दिन भीर जाता है पर वो बुढ़ा व्यक्ति इडली खाने ठेले पर नहीं आता मा बाबु जी तो आज इडली खाने के लिए आए ही नहीं अब क्या करोगी पता नहीं बाबु जी पिछले दो दिन से आही नहीं रहे हैं वो तो कभी ऐसा नहीं होता कि इडली खाने ना आए कुछ तो बात है शायद तब्यर ठीक ना हो इस वज़े से ना रहे हो विजिया को लग रहा था कि बुढ़े व्यक्ति की तब्य ठीक नहीं है इसलिए शायद वो इडली खाने नहीं आए है पर जब 6 दिन बीच जाते हैं तब विजिया को भी चिंता होने लगती है दिलावर कल अपने पैसे लेने आ जाएगा मेरे पास कुछ भी इंतिसाम नहीं हुआ है पड़ी मुश्किल से सिर्फ 25 सो रुपे ही जोड़ पाई हूँ पर क्या करू भरवान समझ नहीं आ रहा अगर वो बाबुजी आ जाते तो मैं उनसे कुछ मदद मांग लेती पर वो भी नहीं आ रहे है राधा बाबुजी तुम्हें बता रहे थे कि वो कहां रहते हैं तुमने एक बार उनसे पूछा था ना हा मा वो बता रहे थे कि काली मा का बड़ा मंदिर जो है उसके बगल वाली गली में ही फ्लैट में रहते हैं एक काम करते हैं राधा वापसी में घर जाते हुए हम उनसे एक बार मिल लेते हैं शायद वो हमारी थोड़ी मदद कर दे परना कल दिलावरा कर मेरा पूरा ठेला उजार देगा रात को अपना काम निपटा कर विजिया राधा के साथ बुड़े व्यक्ती के घर की ओर चल पड़ती है और बुड़े व्यक्ती का नाम पूछते हुए वो उनके फ्लैट पर पहुँचती है और घंटी बजाती है कौन हो? किस से मिलना है? जी, यहाँ पर रतनलाल जी रहते हैं मुझे उन बाबुजी से मिलना था वो अब यहाँ नहीं रहते वो यह घर हमें बेचकर अपने गाउं चले गए है पर बाबुजी अचानक गाउं मुझे इतनी कहानी नहीं पता उनने पैसों की जरूरत थी यह घर हमें बेचकर चले गए ए लड़की, मा खिड़की में क्या जाक रही है? चली धरा, चली जाओ यहाँ से बिगार में मेरा टाइम खराब मत करो विजिया वहाँ से निराश हो कर चली जाती है रास्ते में मा, मुझे लगता है वो आंटी जूट बोल रही है दादा जी अंदर कमरे में ही है मुझे खिड़की से उनकी जलक दिखाई दी थी क्या, ये तो क्या कह रही है राधा हाँ मा, मैं सच कह रही हो तादा जी मुझे दिखाई दिये थे विजिया पूरी रात सो नहीं पाती वो सुबह सुबह पुलिस स्टेशन पहुँचती है और सारी बात पुलिस को बताती है देखो तुमारे कहने पर हम चलतो रहे हैं पर अगर वाँ कोई नहीं मिला तो तुमारे लिए भी परिसानी होगी या तुमारे कहने पर हमने सब जगाद देख लिया सौरी मैम, हमने आपको परिसान किया इंस्पेक्टर साहब आप इस गरीब औरत पर विश्वास कर रहे हैं पता नहीं ये लोग थोड़ा बहुत ग्राहक के साथ घुल मिल किया जाते हैं उसके घर तक ही पहुँच जाते हैं इस ओरत को मैंने पहले ही कह दिया कि हमने ये मकान खरीद लिया है और अब जो यहां बुज़र्ग व्यक्ति रहते थे वो अपने गाव चले गए हैं विश्या अपना इडली का ठेला लेकर काम पर आ जाती है वो अभी बुढ़े व्यक्ति के बारे में सोची रही थी कि अचानक दिलावर आ जाता है दिलावर भाई मेरे पास ये 25 सो रुपई है अभी आप ये ले लो मैं कुछ दिनों तक बागी के पैसे दे दूँगे मैंने पहले ही बोल दिया था मुझे पूरे पैसे चाहिए रड़कों चलो सम मिलकर इसका ठेला तोड़ दो और सामान उठा कर फैंग दो दिलावर भाई ऐसा मत करो मेरी रोजी रोटी सिटली के ठेले से ही चलती है दिलावर विज्या की एक बात नहीं सुनता और सारा ठेलो और सामान तोड़ कर चला जाता है विज्या फूट फूट करो पड़ती है तब ही उसकी नजर उसी ओरत पर पड़ती है जो बुढ़े व्यक्ति के घर तक पहुँचती है सुनो जी आज इस पूढ़े का काम तमाम ही कर देंगे इसे रसी में बांध कर गाड़ी में ले चलते हैं और किसी नदी में फेक देंगे फिर ये घर और जायदाद हमारी हो जाएगी ही भगवान ये तोनो बाबुजी को मार देंगे मुझे कुछ करना होगा देखो जी मैं तुमारे कहने पर पहले भी एक बार उनके घर जा चुका हूँ अब बार बार जाते हुए अमारे उपर भी बात आती है इंस्पेक्टर साहब मैं सच कह रही हूँ वो लोग बाबुजी को मार देंगे बस एक बार और मेरे साथ चल लीजे फिर मैं आपको कभी नहीं कहूँगी इंस्पेक्टर विज्या के साथ जब बुढ़े व्यक्ती के घर पहुँचता है तो वो उन पती-पत्नी को रंगे हाथ पकड़ लेता है रग रफतार कर लो इन दोना पती-पत्नी को विजया बेटी ये दोनों मेरे किरायदार हैं मैंने तुम्हें बताया था ये बहुत सालों से यहां रह रहे हैं मैंने जब इनसे अपना मकान खाली करने के लिए कहा तो इन्होंने मुझे बांद कर कमरे में बंद कर दिया पिछले एक हफते से मैं कमरे में कैड हूँ आज तुमने मेरी जान बचा ली बेटी दादा जी आपको पता है दिलावर ने हमारा सारा ठेला तोड़ दिया सारा सामान भी भेग दिया बाबुजी आप ठीके मुझे इस बात की बहुत खुशी है विजया बेटी आज तुमने मेरी मदद की है तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है मेरे पास इतने पैसे हैं कि मैं तुम्हें एक होटल खोल कर दे सकता हूँ तुम राधा बिटिया को पढ़ा लिखा कर बढ़ा करो अपने खाने के व्यापार को आगे बढ़ाओ मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है अगर मैं तुम दोनों के काम आ सका तो मेरे लिए बहुत खुशी की बात होगी हाँ बेटा बुड़े व्यक्ति की मदद से विज्या साउथ इंडियन होटल खोल लेती है पर वो अभी भी पहले की तरह सस्ती थाली ही बेशती थी ताकि कोई भी गरिये बासानी से थाली खरीद कर खा सके अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, कॉमेंट्स करें इस विडियो पर और हाँ शेयर करना भी न भूलें और भी मज़िदार विडियो देखने के लिए नेचे दिये गए बेल आइकॉन को दबाएं देखते रहिए बेस्ट बाडीज